हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है Quality Education के अपने इस प्लेटफॉर्म पर। आज 27 तारीख को RAS Pre का एग्ज़ाम हो चुका है। एग्ज़ाम ख़त्म होने के बाद अब सबके मन में एक ही प्रश्न आ रहा है कि कट ऑफ कितनी रह सकती है। सबके अलग अलग मार्क्स आ रहे हैं, सब सोच रहे हैं कि अब आगे मेंस की तैयारी पर लगना चाहिए या नहीं लगना चाहिए। एग्ज़ाम होने के बाद मेरे पास बहुत सारे कॉल, मैसेज, कमेंट्स बहुत सारे आ चुके हैं कि सर कट ऑफ बताइए, कट ऑफ बताइए, है ना ऐसा। तो ये आरएएस का वास्तव में थोड़ा सबसे ज़्यादा बहुत मुश्किल रहा। बहुत सारे साथियों से बात हुई, जिन्होंने पिछले साथी जो सेलेक्ट हुए हैं उन्होंने फिर से एग्ज़ाम दिया, उनसे भी बहुत सारी बात हुई। बहुत सारे जो कैंडिडेट्स हमसे जुड़े हैं एग्ज़ाम देने, उनसे भी बहुत सारी बात हुई, ठीक है। तो सबसे डिस्कशन करके, पेपर दे के, पिछले साल के कट ऑफ देकर ये वीडियो मैं आपके सामने लेकर आ रहा हूँ, क्योंकि मुझे लग रहा है बहुत सारे साथियों जिनसे बात हुई, मुझे लग रहा है कि अब आपका विश्वास मुझ पर इतना बढ़ चुका कि मेरा वीडियो आने के बाद आप तय करेंगे कि आपको आगे की तैयारी करनी है या नहीं करनी है। इस वीडियो को बनाते समय मेरी भी एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, क्योंकि इसके आधार पर आप तय करते हैं। तो मैं ये बना क्यों रहा हूँ वीडियो, इसका भी एक मकसद है। देखो, बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे होंगे जो कई ये सोच रहे हैं कि शायद मेरा नहीं हो पाएगा और शायद वो आगे की तैयारी भी नहीं करे। मैं आप सबको यहाँ पर एक, एक अनुमानित कट ऑफ बता रहा हूँ, ये सारे ध्यान देना, ये एक कट ऑफ है, अनुमानित कट ऑफ है। बस मैं पिछले पेपर के अनुमान के आधार पर, पिछले कट ऑफ के आधार पर, पेपर का लेवल और पिछले पेपर के कट ऑफ के आधार पर यहाँ सिर्फ एक अनुमानित बता रहा हूँ। उसके आसपास उससे बहुत ज़्यादा न तो बहुत ज़्यादा जाने वाली, न ही बहुत कम जाने वाली, एक अनुमानित बता रहा हूँ ताकि आप एक सही दिशा में आगे बढ़ सके, सही तैयारी में आपको बिल्कुल आइडिया हो जाएगा कि आपको आगे मेंस की तैयारी पर जुटना चाहिए या किसी और एग्जाम की तैयारी पर जाना चाहिए, क्योंकि आगे आपके सामने दो रास्ते, दो में से एक को चूज़ करना होगा, ठीक है। इसलिए ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है। इस पर बात करेंगे, वो बात करते थे, सबसे पहले तो मैं ये बात करूँगा पेपर का लेवल क्या रहा, उस पर बात करेंगे। सबके लिए अलग अलग लग सकता है, किसी को कोई इजी लग सकता है, किसी को हार्ड लग सकता है। तो इस पर बात करेंगे किस तरह का लेवल रहा, ये लेवल का अब स्टैंडर्ड क्या माने। किसी के लिए कोई सवाल हार्ड हो सकता है तो किसी के लिए वही प्रश्न बहुत ईजी हो सकता है, जो आपने पढ़ा है तो आपके लिए ईजी हो गया। स्टैंडर्ड क्या रहा, तो स्टैंडर्ड कोई ऐसा फिक्स स्टैंडर्ड नहीं है, मैंने मेरे हिसाब से इस पेपर को देखा है, मुझे कैसा लगा उस आधार पर बताऊंगा आपको, और कोई दूसरा स्टैंडर्ड हो नहीं सकता है। जो सवाल मुझे लगा कि हाँ ये ईजी है, सबको आ जाएगा, तो मैंने उसको ईजी माना है। जो सवाल मुझे लगा कि ये बहुत हार्ड है, शायद किसी से नहीं हो पाएगा, मैंने उसको हार्ड मान लिया है। और जो मुझे लगा कि ये थोड़ा सा ऐसा प्रश्न है जो एक स्टूडेंट ऐसा है जो बहुत अच्छा पढ़कर ही इस प्रश्न को कर सकता है, मैंने इसको मीडियम लेवल माना। तो इस तरह से मैं आपको तीन लेवल बताऊंगा जो मैंने मेरे हिसाब से सारे प्रश्न छांटे हैं, ठीक है, पूरे प्रश्न पत्र को पढ़कर, इसलिए थोड़ा सा ज़्यादा टाइम भी लग गया इस वीडियो को लाने में। किस टॉपिक से कितने प्रश्न आए हैं इस पर भी बात करूंगा। इससे क्योंकि एक तो वैसे तो अब हो गया पेपर, इस पर बात करने का आपको लगेगा ज़्यादा फायदा नहीं है, लेकिन एक तो आगे आने वाले कैंडिडेट पर, दूसरा हमें यहाँ पर आरपीएससी का ट्रेंड समझना कि आरपीएससी का ट्रेंड किस प्रकार से रहता है, ताकि आपको पता चलेगा कि हमें किस तरह से तैयारी करनी है। यहाँ से हमें आरपीएससी का ट्रेंड समझ में आएगा देखना। उसके बाद जो सबसे ज़्यादा जिसके आप इंतजार कर रहे हैं, कट ऑफ कितनी रह सकती है, इस पर हम बात करेंगे। सभी कैटेगरी, पिछली बार साथियों ने, बहुत सारे साथियों ने कहा टीएसपी की आप बात नहीं कर रहे हैं, ईडब्ल्यूएस की बात नहीं कर रहे हैं, उन पर भी बात करेंगे इस बार।
RAS Mains की तैयारी, उसके बाद जिन साथियों को लगता है कि अब RAS Mains की तैयारी कैसे करनी है, किस तरह से शुरुआत करनी है, किस सब्जेक्ट पर ज़्यादा फोकस करना, उस पर भी हम यहाँ पर बात करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले बात करते हैं पेपर का लेवल क्या रहा। मैंने यहाँ पर तीन लेवल रखे हैं, ये ईजी है, ये हार्ड है और ये मीडियम लेवल है। ठीक है, ये मैंने पेपर देखकर मेरा जो स्टैंडर्ड है उसके आधार पर मैंने इसको नापा है। मुझे लगा कि 30 से 35 प्रश्न इस प्रकार के थे जो बहुत ही ईजी लेवल के थे। वो 30-35 प्रश्न तो हर कोई कर लेगा, कोई 30 से 35 प्रश्न कर रहा है तो इसका मतलब है वो तो कोई भी कर लेगा, आसानी से हो सकते हैं। 30-35 प्रश्न इससे थे। जो भी कंपटीशन की तैयारी कर रहा है, राजस्थान जीके पढ़ रहा है, इस तरह कर रहा है, तो आरा, आसान आसानी से ये सवाल हो सकते हैं। 30 से 35 प्रश्नों में कोई भी प्रॉब्लम ऐसी नहीं थी। 30-35 प्रश्न मुझे ऐसे लगे कि ये बहुत ही हार्ड लेवल के थे, शायद बहुत टॉपर कैंडिडेट भी शायद इसको नहीं कर पाए। 30-35 प्रश्न तो ऐसे थे जो मुझे लगा कि ये बहुत ही हार्ड प्रश्न है, कहीं किताबों में सामान्यतः नहीं मिलते, बहुत लाइब्रेरी आपको छाननी भी नहीं पड़ेगी तब जाकर वो प्रश्न मिलते हैं। तो सामान्यतः इन प्रश्नों को हर कोई नहीं कर पाया, टच नहीं किया होगा। कुछ एक प्रश्न इसमें से चार पांच प्रश्न हो सकते हैं, किसी को आ गया हो, किसी को है ना, तो वो अलग बात है। बाकी ये प्रश्न मुझे ऐसे लगे, यानी ये प्रश्न न तो ये प्रश्न मेरिट तय कर पाएंगे, नहीं ये प्रश्न, क्योंकि ये प्रश्न हर कोई कर लेगा, ये प्रश्न कोई नहीं कर पाएगा। तो ये प्रश्न मेरिट तय नहीं करते। जो मेरिट तय करने वाले प्रश्न थे वो यही थे, 70 से 75, यानी 30 से 35 प्रश्न तो हर कोई कर लेगा। और जो बहुत टॉपर, जिसको मैं मानता हूं कि जो बहुत टॉप लेवल पर रहेगा, वो इन 70-75 प्रश्नों में भी मैक्सिमम 70 से 75 प्रश्नों को कर लेगा। यानी 100 प्रश्न का एक एवरेज हम मान सकते हैं, 100, 110 प्रश्न जो टॉपर कैंडिडेट रहेगा वो कर लेगा। यानी 130, 140, 145 नंबर वो ला सकता है जो बहुत टॉपर का कैंडिडेट होगा। क्लियर हो गया एक तो आपके दिमाग में टॉपर लाने के लिए इन प्रश्नों को तो मैं मान ही नहीं रहा हूँ कि यहाँ पर कोई प्रश्न इन प्रश्नों को कोई छू पाया होगा। तो यहाँ पर अब आपका लेवल यहाँ से क्या रहता है उसके आधार पर यहाँ पर तय आप कर सकते हैं कि आप इन मीडियम लेवल के प्रश्नों को 70 कर पाए, 60 कर पाए, 50। कोई अगर इन मीडियम लेवल के प्रश्न को ये वही कर सकता है जिन्होंने अच्छी तैयारी की है, RAS Pre की बहुत अच्छी तैयारी की है, वही इन प्रश्नों के एक अलग लेवल पर पहुंच सकता है, 40, 50, 60, 70। ठीक है, यानी कि ये प्रश्न है जो आपकी मेरिट यहाँ पर तय करने वाले थे, 70 से 75 प्रश्न। इससे एक ये भी निकला, पेपर न तो बहुत ईजी था, ईजी प्रश्नों की संख्या बहुत ज़्यादा नहीं थी, पेपर को बहुत ईजी नहीं कह सकते हैं, और नहीं पेपर को हम बहुत हार्ड कह सकते हैं कि हार्ड प्रश्नों की संख्या बहुत ज़्यादा थी इसलिए कट ऑफ नीचे चली जाएगी। इसका मतलब है पेपर जो मुझे लगा कि ये जो पिछला पेपर आया था लगभग लगभग उसी के लेवल का था, लगभग उसी के आधार पर आपकी कट ऑफ रहने वाली, कुछ 5-7 प्रश्नों की मुझे बढ़ने की संभावना लगी, बाकी लगभग कट ऑफ उतनी ही रहने वाली है, बहुत ज़्यादा अंतर नहीं आएगा। ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा हार्ड था कट ऑफ एकदम नीचे आ जाएगी, ऐसा भी नहीं था कि पेपर बहुत ईजी था इसलिए कट ऑफ एकदम ऊपर चली जाएगी। यहाँ पर आप में से भी लगभग जो मेरे स्टैंडर्ड, मेरे स्तर के कैंडिडेट होंगे उनको भी यही आपको लगने वाला है। अब जिसकी तैयारी बहुत कमज़ोर होगी उनके लिए ये प्रश्न की संख्या बढ़ सकती है। क्लियर है? तो ये तो हो गया पेपर का लेवल।
एक लाइन में कहूँ, पेपर ना तो बहुत ज़्यादा हार्ड था ना ही बहुत ईजी था, 2018 के स्तर के आसपास ही रहा। अच्छा पेपर बनाया इस बार, ठीक है। कुछ प्रश्न आपको सीधे सीधे लगाऊंगे, 2018 के जो प्रश्न आए सीधे सीधे एक दो प्रश्न तो सीधे वही वापस पूछ लेंगे, एक से एक दो प्रश्न मैंने देखे थे, ठीक है। अब अब बात करते हैं एक बार किस टॉपिक से कितने प्रश्न आए, ये एक बार ट्रेंड देखने की बात हो रही है, बाकी बहुत ज़्यादा नहीं। मैंने आपको बताया था कि राजस्थान जीके से 50 प्लस प्रश्न पूछे जाएंगे और बिल्कुल इतने ही प्रश्न आए। इसका मतलब ये है आगे इंडिया जीके में भी लगभग उतने ही प्रश्न, जो जो मैंने टॉपिक बताए उतने उतने ही प्रश्न आए। पिछली बार जो आए मैंने वही प्रश्न आपको बताया और मैंने कहा यही रहने वाला। इसका एक मतलब ये निकलता है आरपीएससी में ट्रेंड बहुत ज़्यादा चेंज नहीं है। आप यूपीएससी में देखेंगे एक बार 30-40 प्रश्न करंट अफेयर्स के दे दिए और दूसरी बार 5 प्रश्न ही आए। इतिहास के कई बार बहुत ज़्यादा दिए तो दूसरी बार बहुत कम प्रश्न, एक दो प्रश्न, इस तरह के प्रश्न। यूपीएससी बहुत वॉलेटाइल यहाँ पर रहता है उनका जो क्वेश्चन सिलेक्शन है। आरपीएससी देखेंगे पिछले 3 बार और ये चौथी बार हो गया, लगभग लगभग वही ट्रेंड चल रहा है। इसमें सिर्फ इतिहास में पिछली बार 7 प्रश्न आए थे, बाकी आप देखेंगे लगभग लगभग सारे प्रश्न वो के वही आ गए। पिछली बार मैंने जो 50 प्रश्न जोड़े थे उसमें आप देख लेंगे, उसमें राजस्थान जीके में मैंने यहाँ पर करंट अफेयर्स का, राजस्थान के करंट के जो प्रश्न इसमें नहीं जोड़े हैं, करंट के प्रश्न मैंने आगे रख लिए, तो लगभग वही प्रश्न रहे हैं, ठीक है। इन टॉपिक में से वही प्रश्न आए राजस्थान जीके में से, कोई ज़्यादा चेंजेस आपको नहीं मिलेगा। भारत के सामान्य ज्ञान में मैंने सारे लिख दिए हैं। भारत का इतिहास लगभग वही रहे, यहाँ पर देखो 4 प्रश्न प्राचीन भारत से मैंने ये भी लिख दिए, एक मैंने मध्यकाल से जो कृष्ण देवराय से संबंधित प्रश्न आया था वो मैंने लिखा, और 4 आधुनिक भारत से टोटल 9 प्रश्न। विश्व के भूगोल से 3, भारत के भूगोल से 4, टोटल 7 प्रश्न। भारतीय राज व्यवस्था यहाँ से थोड़ा सा चेंज हुआ, पिछली बार 16 प्रश्न थे, पिछली बार 16 प्रश्न थे और यहाँ पर 20 प्रश्न के आसपास थे, तो थोड़ा सा यहाँ चेंज हुआ, बाकी लगभग एक दो एक दो प्रश्न का अंतर। आप देखेंगे साइंस एंड टेक मैंने 19 प्रश्न बताया था, पिछली बार आए थे, पिछले तीनों बार 19 प्रश्न, इस बार भी वापस 19 प्रश्न पूछे गए। यहाँ पिछली तीनों बार लगभग 20 प्रश्न आ रहे हैं, इस बार भी 20 प्रश्न, यानी इसमें ट्रेंड में कोई भी चेंज नहीं आ रहा है, वो का वही ट्रेंड है। आगे भी लगभग लगभग जो तैयारी कर रहे हैं वही ट्रेंड आपको मिलने वाला है। मेंस में भी जब आप जाएंगे बहुत ज़्यादा ट्रेंड में आपको चेंजेस नहीं दिखाई देगा, वैसा का वैसा ट्रेंड। आरपीएससी का ट्रेंड लगभग सेम रह रहा है। आप इस स्तर पर कितनी तैयारी, यानी आरपीएससी का सिलेबस में सवालों का भी फिक्स है, सिलेबस में ये भी बता दिया अभी इतने इतने सवाल यहाँ से आने वाले हैं, तो ये एक ट्रेंड रहा, ठीक है। अब बात करते हैं, इसका मतलब तो एक चीज़ और समझ सकते हैं, जिसका राजस्थान जीके जिन्होंने बहुत अच्छा था उनका पेपर बहुत अच्छा हुआ होगा, जिनकी मैथ्स रीजनिंग अच्छी हुई, जिनकी करंट अफेयर्स अच्छा हुआ, जिनकी पॉलिटी अच्छी हुई, साइंस टेक हर कोई नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन पॉलिटी ये ये सब्जेक्ट जो मैंने बताई इनको आप अच्छा कर लीजिए। जिन्होंने ये अच्छा किया, जिनके ये सब्जेक्ट अच्छे थे, उनका पेपर अच्छा रहा होगा, ठीक है। लेकिन जिनके ये सब्जेक्ट अगर कमज़ोर हैं, राजस्थान जीके जिनकी कमज़ोर रही, मैथ्स रीजनिंग जिनके कमज़ोर है, करंट अफेयर्स जिनके कमज़ोर रहे हैं इस बार, उनका पेपर थोड़ा सा मुश्किल रहा होगा इस बार, ऐसा ये एक ट्रेंड था, क्लियर है। अब बात करते हैं जिसका आप सबसे ज़्यादा इंतजार कर रहे हैं, RAS Pre 2021 कट ऑफ की।
ध्यान देना, ये एस्टिमेटेड कट ऑफ है, मेरा अनुमान है, मेरे अनुभव के आधार पर बहुत सारे साथियों से जो हमारे सेलेक्टेड साथी थे आ, मैंने उनसे भी बात की, उनके अनुमान के आधार पर मैं यहाँ पर सारी चीज़ें बता रहा हूँ। बताने का मकसद क्या है? बताने का मकसद ये है कि आप अपनी आगे की तैयारी किस दिशा में ले जाए, वहाँ पर आ, आप अपना डिसीजन ले पाए, ठीक है। बाकी बिल्कुल ऐसा हो सकता है कि थोड़ा सा आरपी, जब आरपीएससी रिजल्ट जारी करे थोड़ा सा कुछ आगे पीछे हो सकता है, लेकिन ये एक अनुमान है, न तो इससे बहुत ज़्यादा रहने वाली, नहीं इससे बहुत कम रहने वाली। क्या है आपके सामने, आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर लिखा है जनरल, ओबीसी, एमबीसी। इस बार क्योंकि कोर्ट का आदेश आया था पिछली बार, इस कोर्ट के आदेश के आधार पर लगभग वही रहेगा कि इस बार जनरल, ओबीसी और एमबीसी तीनों की कट ऑफ सेम रखनी पड़ेगी। पिछली बार जनरल की कट ऑफ 76 रखी गई थी, एमबीसी की कट ऑफ जनरल से ज़्यादा थी और ओबीसी कट ऑफ तो 99.3 चला गया, बहुत ज़्यादा चली गई। बाद में कोर्ट के आदेश से इसको कम करना पड़ा था और अब इस बार वो बराबर ही रखेंगे। जैसे ही बराबर रखेंगे यहाँ पर फर्क क्या आएगा, पिछली बार आप देखेंगे जनरल की कट ऑफ 76 थी, इस बार ज़्यादा क्यों लिख रहा हूँ मैं यहाँ पर, जैसे ही जन, क्योंकि लगभग वही पंद्रह गुना लेंगे तो पंद्रह हज़ार मान लेते हैं कि पंद्रह हज़ार। पिछली बार क्योंकि बाईस हज़ार कैंडिडेट को लिया गया, सात हज़ार कैंडिडेट को एक्स्ट्रा लिया गया, जैसे ही ओबीसी कट ऑफ कम करके जनरल के बराबर लेके गए तो सात हज़ार कैंडिडेट नई एंट्री कर गए। इस बार क्या होगा, इस बार ये होगा कि पंद्रह गुना अगर लेंगे तो ओबीसी की संख्या को बराबर रखने के लिए यहाँ पर ओबीसी के हिसाब से जनरल की संख्या थोड़ी कम हो सकती है, जनरल कैंडिडेट की संख्या, उससे जनरल की कट ऑफ थोड़ी सी आगे जा सकती है, ऐसा मेरा अनुमान है। वो कितनी रह सकती है, तो वो वही इनके छिहत्तर और जो सौ रही थी पिछली बार, इन दोनों के बीच में कहीं जाकर अटक सकती है, ऐसा मेरा अनुमान है। तो मैंने इसको माना है कि ये पचासी से लेकर पंचानवे तक का यहाँ कट ऑफ रह सकता है। इसके बाद भी मैं आपको कहूँगा, इसके बाद भी आप ऐसा नहीं माने कि पचासी नंबर आ रहे हैं, मेरे पचासी से चार नंबर पाँच नंबर कम आ रहे हैं तो मेरा नहीं होगा। मैं यहाँ पर, ये बड़ा मुश्किल है, ऐसा ये ऐसा निकालना है ना, ये अपने आप में बहुत मुश्किल है। फिर भी मैं आपको कहूँगा कि आपको प्लस माइनस पाँच, प्लस भी कह रहा हूँ मैं, माइनस भी कह रहा हूँ, इतना ये आपको वेरिएशन रख के चलना पड़ेगा। यहाँ सबसे कठिनाई आती है इसका अनुमान लगाने में, ठीक है, सबसे ज़्यादा संख्या यही मिलेगी, यहाँ सबसे मुश्किल रहता है। यानी कोई अगर आप 80 मार्क्स भी लेकर आ रहे हैं जनरल कैंडिडेट में, पिछली बार छिहत्तर थी, इस बार अगर 80 भी आ रहे हैं तो भी संभावना मानकर चलिए ओबीसी कैंडिडेट, एमबीसी कैंडिडेट छिहत्तर मार्क्स भी अगर आपके आ रहे हैं तो भी मानकर चलिए कि आप मेंस क्लियर कर लेंगे। अगर आप भी आगे आपको और अच्छी तैयारी करनी तो आपको मेंस की तैयारी में जुट जाना चाहिए। मैं इसका रिजल्ट कब तक आ जाएगा, तो लगभग लगभग एक महीना पिछला जो भी ट्रेंड रहा है, एक महीने में आरपीएससी रिजल्ट जारी कर देती है। आ, मतलब हाईएस्ट रिकॉर्ड जैसे मुझे याद नहीं 2016 में शायद रहा, सत्रह दिन में रिजल्ट जारी कर दिया गया, सत्रह दिन में भी रिजल्ट जारी हुआ है। पर एक महीना आप मानकर चलिए कि एक महीना लगा सकती है आरपीएससी, तो इस बीच आपको एक महीना वेस्ट नहीं करना है। सबसे इंपॉर्टेंट है कि अब प्री के बाद आप कैसे तैयारी पर जुटते हैं, वो सबसे इंपॉर्टेंट। ये तो सिर्फ क्वालिफाई करने वाला असली जो आपका रिजल्ट बनेगा वो मेंस के आधार पर बनेगा, प्री तो एक बार हो गया। ऐसी भी संभावना मुझे लगती है कि हर बार लगभग लगभग मेंस एग्जाम कराने में आठ दस महीने आरपीएससी को लग जाते, इस बार शायद जल्दी हो सकता है, शायद, ठीक है। आरपीएससी के ट्रेंड को देखते हुए थोड़ा कहना मुश्किल होता है कि जल्दी हो सकता है, लेकिन ऐसा थोड़ा सा आभास हो रहा है कि इस बार एग्जाम जल्दी हो सकता है। जल्दी में भी कितना, मिनिमम तीन महीने तो है, ये तीन महीने से पहले नहीं होगा, लेकिन चार से पाँच महीने का भी आप लेकर सक-, चल सकते हैं कि चार से पाँच महीने का टाइम आपको यहाँ पर मिलने वाला है। ठीक है, तो आपको अब ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए। जिन्होंने पहले ही मेंस की काफ़ी तैयारी कर रखी है उनके लिए तो बस एक ही काम बचा कि जितने ज़्यादा आप टेस्ट प्रैक्टिस कर सकते हैं उतने ज़्यादा टेस्ट प्रैक्टिस करें। मेंस में आंसर राइटिंग आपको क्योंकि डिस्क्रिप्टिव होगा, सारा लिखना होगा, तो जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे तब उतना ज़्यादा काम आएगा। मैं एक बात कहता हूँ आपको, इस समय एक इस तरह से ले लीजिए इसको, जो मेरा अनुभव है, ठीक है, उसके आधार पर मैं आपको ये बात कह रहा हूँ। इस समय तीन चार महीने की अगर आप कोचिंग करते हैं वो आपके काम नहीं आने वाली है। ठीक है, अगर आप इस समय कहीं कोचिंग जाएंगे, आठ दस घंटे पढ़ेंगे और आप सोचेंगे कि मैं मेंस क्लियर कर लूँगा, मुझे थोड़ा सा मुश्किल लगता है। तो अगर आप मेंस क्लियर करने का सोच रहे हैं इसी बार और कोचिंग करने का भी सोच रहे हैं तो थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है। कोचिंग का मतलब पढ़ने वाली बात कर रहा हूँ। टेस्ट लास्ट टाइम जो होता है, कोचिंग अगर कोचिंग जो की जाती है ना, वो ये समझ लो कि अगली बार की तैयारी करें, इस बार की तैयारी आप नहीं कर रहे। इस बार अगर आप जो करना है वो जितनी ज़्यादा आप टेस्ट प्रैक्टिस करेंगे वही काम आएगा। या टेस्ट प्रैक्टिस कोचिंग में जा रहे हैं तो कोचिंग सिर्फ इस मकसद से जाए कि आपके हर डाउट का सॉल्यूशन मिलेगा तो, तो कोचिंग काम की होगी। नहीं तो आप तीन चार महीने वाली कोचिंग मेंस में काम नहीं आती। मेंस में लास्ट में जितने ज़्यादा आप प्रैक्टिस पेपर लिखेंगे उतनी ज़्यादा आपके काम आएगी। जैसे इस बार के टॉपर मुक्ता राव मैडम, मैं उनका इंटरव्यू सुन रहा था, उन्होंने बताया कि उन्होंने सौ के लगभग टेस्ट लिखे। इतने टेस्ट लिखने पड़ते हैं। मैंने लगभग पिछली बार पैंतालीस टेस्ट लिखे। मैं बहुत खुश हो रहा था कि मैंने इस बार बहुत टेस्ट लिखे हैं, है ना। लेकिन जब मैंने इनका इंटरव्यू सुना तो लगा कि सौ टेस्ट इन्होंने लिखे हैं। हमारे एक साथी है महेश गगारे जी, अट्ठारहवीं रैंक, वो बता रहे थे उन्होंने दो सौ टेस्ट लिखे हैं, है ना। तो दो और इस बार टाइम भी मिला था, दस महीने का टाइम बीच में मिल गया था। तो दस महीने में ऐसा पॉसिबल भी है कि दस महीने क्या करेगा, जिसकी तैयारी ऑलरेडी होती है वो सिर्फ टेस्ट ही लिखता है, तो दो सौ टेस्ट भी पॉसिबल होते हैं, है ना। तो इतने टेस्ट अगर आप लिखते हैं तो मानकर चले कि आपकी इतनी तैयारी हो जाएगी कि वहाँ पर सिर्फ आपको अपनी जो कॉपी के पेज भर कर आने, इतनी तैयारी के साथ जब आप जाते हैं तब आप मेंस में बहुत अच्छी रैंक एक S D M R S की पोस्ट आप यहाँ पर हासिल कर पाएंगे। ठीक है, तो जनरल अब बात करते हैं देखो फीमेल की। फीमेल की मैंने यहाँ पर लिखा पचहत्तर से अस्सी, हर के साथ आप प्लस माइनस पाँच का वेरिएशन रखेंगे, है ना। तो आपके लिए मैं माइनस का रख रहा हूँ, लेकिन प्लस पाँच भी हो सकती है, लेकिन आपको माइनस पाँच अगर आपके सत्तर भी आ रही तो आप मानकर चले कि आप अभी अंदर हैं, जब तक रिजल्ट नहीं आता तब तक आप अंदर हैं, यानी कि मेंस की तैयारी आपको शुरू कर देनी चाहिए, आपको एक महीना टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए। ठीक है, ई डब्ल्यू एस में, ई डब्ल्यू एस में मुझे लगता है कि जनरल से, ये मैंने मेल का लिखा है, है ना, फीमेल का आप अंदाज़ा लगा दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा पाँच सात नंबर का ही अब डिफरेंस रहेगा, इससे ज़्यादा डिफरेंस की संभावना मुझे नहीं लगती है, तो इतना ही अंतर रहेगा। मेल फीमेल का भी आप पाँच नंबर का अंतर आप मान सकते हैं। एस सी मेल कैंडिडेट की बात करूँ तो पचहत्तर से अस्सी, और फीमेल कैंडिडेट की बात करें तो पैंसठ से सत्तर, प्लस माइनस पाँच नंबर का आप वेरिएशन यहाँ से लेकर चल सकते हैं। एसटी कैंडिडेट की हर बार यहाँ पर आप देखेंगे कट ऑफ हाई जा रही है, ठीक है, लगभग जन पिछली बार जनरल कैंडिडेट से सिर्फ तीन नंबर का अंतर रहा था एसटी मेल कैंडिडेट में, ठीक है, तो लगभग इस बार भी यही संभावना है कि इस बार भी कट ऑफ यहाँ से एसटी कैंडिडेट्स की हाई जाएगी। क्लियर है। अब बाकी बात कर लेते हैं डाइवोर्स जो फीमेल कैंडिडेट है उनकी पचपन से साठ लगभग मैंने जो आपको पहले बताई थी उतना ही आपको टारगेट, जो टारगेट बताया था उतना ही आपकी कट ऑफ जाने की संभावना। वीडो कैटेगरी मैंने यह वेरिएशन रखा था, पिछली बार तो अठारह नंबर पर हो गया था जनरल जो वीडो कैटेगरी थी, फिर भी आप इतना वेरिएशन रख सकते हैं। बीस नंबर पर भी आपका हो सकता है, तीस चालीस नंबर तक भी जा सकती है। और एक्स मैन की बात करें, जो एक्स सर्विस मैन है वो पैंतालीस से पचास के आसपास, पिछली बार शायद अड़तीस के आसपास रही थी, इस बार भी इतनी ही संभावना चालीस बयालीस पैंतालीस इतनी आपकी कट ऑफ रह सकती है। टीएसपी कैटेगरी की बात करें तो जो आप देखेंगे कि लगभग यही ट्रेंड रहता है, जनरल ओबीसी और एससी की लगभग सबकी बराबर रहती है और बहुत ज़्यादा अंतर नहीं रहता है। जो नॉन टीएसपी में जनरल की कट ऑफ जाती है लगभग उतनी ही कट ऑफ रहने वाली है, फीमेल की लगभग उतनी कट ऑफ। एसटी कैटेगरी में जरूर थोड़ी यहाँ पर कट ऑफ डाउन जाती है, वो कितनी है, वो पैंसठ से सत्तर, पचपन से साठ, ये एक अनुमानित कट ऑफ हो गया है। क्लियर है। अब जो मैंने बताया है कि अभी से आपको RAS Mains की तैयारी पे लग जाना चाहिए। मैं RAS Mains की टेस्ट सीरीज के बारे में भी बात करूंगा, जो आप लंबे समय से डिमांड कर रहे थे वो हमने यहाँ पर शुरू कर दी, RAS Mains की टेस्ट सीरीज। अब RAS Mains की टेस्ट सीरीज की मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ। अब यहाँ पर RAS Mains की जितनी ज़्यादा आप टेस्ट लिखेंगे उतनी ज़्यादा आपकी तैयारी सही हो सकती है। अब टेस्ट की तैयारी मैं उन साथियों को सलाह दूंगा जो आप अगर ऑफलाइन ज्वाइन कर सकते हैं, हम भी यहाँ पर शुरू करें वो ऑनलाइन होगी, लेकिन मैं सलाह दूंगा कि आप अगर ऑफलाइन ज्वाइन कर सकते हैं कहीं पर भी जाकर तो आपको टेस्ट सीरीज ऑफलाइन ही देनी चाहिए, वो ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगी, वो ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगी अगर आप ऑफलाइन देकर जा सक देने जा सकते हैं। जैसे बहुत सारे साथी मुझसे पूछते भी हैं, मैंने भी तैयारी की थी, अगर पॉसिबल है जैसे पश्चिमी राजस्थान के सभी कैंडिडेट्स को तो मैं यही सलाह दूंगा कि आपको भाटिया आश्रम जाना चाहिए ज़रूर, ठीक है। वहाँ लगभग लगभग एग्जाम से पहले चालीस पैंतालीस पचास full test, full length test, full length का मतलब यहाँ पर टॉपिक वाइज, फुल लेंथ का मतलब होता है दो सौ नंबर का पेपर की बात कर रहा हूँ, यहाँ पर टॉपिक वाइज भी आ जाएंगे उसमें और पूरा पेपर भी आ जाएगा, उन सब की बात हो रही है। दो सौ नंबर के ऐसे फुल लेंथ टेस्ट, भाटिया आश्रम का अपना एक सिस्टम है, शेड्यूल दिया जाता है आपको, शेड्यूल में चारों पेपर मिक्स होंगे, चारों पेपर की आपकी मिक्स तैयारी चलेगी लास्ट तक, और लास्ट में आपको जब जाते जाते पूरा पेपर जैसे पेपर वन टू थ्री फोर इस तरह से आपको तैयारी कराई। तो पश्चिमी राजस्थान के जो भी विद्यार्थी है मैं तो उनको यही सलाह दूंगा, अगर आप ऑफलाइन मतलब सेंटर में जाकर अगर टेस्ट दे सकते हैं तो, तो आपको भाटिया आश्रम में जरूर जाना चाहिए। पूर्वी राजस्थान हो चाहे दक्षिण राजस्थान, वो भी कैंडिडेट अगर पहुँच सकते हैं तो ज़रूर आप जा सकते हैं। जो पूर्वी राजस्थान में रहते हैं, जयपुर में अगर आपको अच्छा लग रहा है, जयपुर में सुविधा, जयपुर में बहुत सारे इंस्टीट्यूट हैं जो अच्छी तैयारी करवाते हैं, वहाँ ज्वाइन कर सकते हैं।
और ऐसा भी ज़रूरी नहीं है कि आप एक इंस्टीट्यूट से ही जुड़े और वहीं से तैयारी करें। जैसे मैंने महेश जी का इंटरव्यू जब सुना तो उन्होंने कहा कि RAS Mains के लिए बहुत ज़रूरी है कि आपका एक अलग अलग अप्रोच बने। आपकी अगर, अगर आप एक इंस्टीट्यूट से जुड़े तो हो सकता है कि आपका एक ही अप्रोच डेवलप हो, और RAS Mains के लिए बहुत ज़रूरी है कि आपका अलग अलग अप्रोच डेवलप हो। तो अगर आपके पास संभव हो तो आप कोशिश करें एक दो या और अलग अलग सेंटर से जुड़कर आप लिख सकते हैं। वैसे आजकल तो क्या है, टेलीग्राम पर आपको बहुत सारे पेपर मिल जाएंगे, हमारे यहाँ पर भी आपको बहुत सारे मैं पेपर अवेलेबल कराऊंगा, आप घर पर बैठकर भी उनको लिख सकते हैं, खूब सारी प्रैक्टिस कर सकते हैं। RAS Mains में एक ही चीज़ काम आने वाली, जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा आपके लिए ठीक रहेगा। ठीक है, हमने जो शुरू करी है काफ़ी लंबे, लगभग एक साल से इसके लिए काफ़ी प्रयास भी कर रहा हूँ। हमने बहुत सारे साथियों को भी जोड़ा इस बार, बहुत सारे जो हमारे सेलेक्टेड साथी थे उनका भी इस बार हमें बहुत सहयोग मिला है। पेपर बनाने में भी उन्होंने हामी भरी है, पेपर चेक करने में और मॉडल आंसर की में बनाने में। तो एक बहुत अच्छा हम इसके लिए प्लान कर रहे हैं, लेकिन वो सारा ऑनलाइन रहेगा, वो सारा ऑनलाइन ही रहेगा। हम ऑफलाइन शुरू करने का कोई भी प्लान नहीं है। बहुत सारे साथियों की डिमांड है सर यहाँ पर यहाँ पर आप ऑफलाइन शुरू कर दीजिए, बहुत थोड़ा सा मेरे लिए मुश्किल रहेगा, तो ऑनलाइन ही पॉसिबल है। ऑनलाइन अब किसके लिए हो सकता है? ऐसे कैंडिडेट्स, मैं ऐसे बहुत सारे कैंडिडेट्स को जानता हूँ जो किसी सर्विस में रहते हैं, बहुत अच्छी तैयारी भी करते हैं लेकिन टेस्ट नहीं लिखते हैं और लास्ट में जाकर नुकसान होता है। टेस्ट तो आप चाहे सर्विस में है जॉब में, टेस्ट आपको ज़रूर लिखना चाहिए। अब उनके लिए थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है कि वो किस सेंटर पर जाकर प्रैक्टिस कर पाए। अगर कर पाए, छुट्टियाँ ले पाए। आरएस में बड़ी दिक्कत कहाँ होती है? आरएस में बड़ी दिक्कत होती है, छुट्टियाँ ले लेते हैं, पूरी छुट्टियाँ पूरी हो गई, एग्जाम पास में आ गया, पता चला डेट आगे बढ़ गई, छुट्टियाँ भी चली जाती है और वो जो छुट्टियाँ ली वो काम भी नहीं आती है बाद में। तो ये एक बड़ा दिक्कत होता है। अगर आप जा पाए फिर भी कोशिश करें कि वहाँ जाकर आप लिखें, नहीं है तो यहाँ पर आप ऑनलाइन इसको ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, ऑनलाइन यहाँ पर रहेगी और ऑनलाइन भी हमने यहाँ पर हर हफ्ते एक टेस्ट लेंगे, फुल लेंथ टेस्ट, और टोटल बीस टेस्ट ही लिखें, बीस टेस्ट टोटल आपके हो जाएंगे। मैं आपको फिर से सलाह दूंगा कि आप सिर्फ बीस टेस्ट नहीं लिखें, ये तो हम अपनी तरफ से अवेलेबल कराएंगे। बीस टेस्ट कराना भी अपना में बहुत भारी काम होता है, तो सिर्फ बीस टेस्ट तक आप सीमित नहीं रहें। जहाँ पर भी आपको पेपर मिले, आजकल ऑनलाइन आपको बहुत सारे पेपर मिल जाएंगे, टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर आपको बहुत सारे अलग अलग पेपर मिल जाएंगे। उन बीस के अलावा भी आप बहुत सारे पेपर लिखें, प्रैक्टिस पेपर लिखे, अपने दोस्त जो आपके साथ बराबरी में तैयारी करा उनको पेपर चेक करवाए, आपके कोई मेंटर हो उनको आप पेपर चेक करवाए, तभी आपकी तैयारी हो सकती है। ठीक है, तो जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे, और सबसे ज़्यादा किसकी प्रैक्टिस करनी है, सबसे ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है आपको फोर्थ पेपर की। सभी मैक्सिमम कैंडिडेट्स क्या करते हैं, फोर्थ पेपर को इग्नोर कर देते हैं कि ये सबसे ईजी है, इसको तो आराम से बाद में पढ़ लेंगे। जबकि मैं आपको फिर कह रहा हूँ, मेरिट जो तय करेगा, सिलेक्शन जो आपका तय करेगा, वो फोर्थ पेपर ही तय करने वाला है। तो ये नहीं सोचे ये मेरे पास ईजी है, आराम से सौ नंबर क्रॉस कर लेंगे, सौ नहीं, वहाँ पर एक सौ बीस, एक सौ तीस, एक सौ चालीस नंबर तक की संभावना होती है फोर्थ पेपर में। उसकी सबसे ज़्यादा प्रैक्टिस करें, तब तक नहीं रुके जब तक आप एक सौ तीस, एक सौ चालीस, एक सौ पैंतालीस नंबर उसमें नहीं लेकर आए। ठीक है, इन ऑनलाइन बीस टेस्ट हम कब शुरू करें उसके बारे में बता देता हूँ। नया जो अपना है ऐप है उसका अपडेट आ चुका है, यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ।
नया अपडेट आने पर यहाँ पर आपको RAS Mains का यहाँ पर सेक्शन मिल जाएगा। हमने सिर्फ यहाँ पर केवल 500 कैंडिडेट्स के लिए ही रखा है, ये ज़्यादा करना थोड़ा सा मुश्किल होता है क्योंकि ऐप में भले ही हो लेकिन कॉपियाँ सारी मैनुअली चेक होगी, कॉपी सारी मैनुअल चेक करनी पड़ती है, कोई ऐप चेक नहीं कर सकता है। कॉपियाँ मैनुअल, ऐप में सिर्फ इतना सिस्टम होगा कि आप पेपर डाउनलोड कर सकते हैं, अपनी कॉपी वापस अपलोड कर सकते हैं और रिजल्ट आपको ऐप में मिल जाएगा, रिजल्ट का एक सीक्वेंस मिल जाएगा, ये चीज़ें होगी। बाकी कॉपियाँ सारी मैनुअल चेक होगी, ठीक है, इसलिए पॉसिबल नहीं हो पाएगा। इसलिए हमने सिर्फ केवल शुरू के 500 कैंडिडेट्स को यहाँ पर शामिल करने का डिसीजन लिया, इससे ज़्यादा हम नहीं कर पाएंगे। टोटल कितने रहेंगे? टोटल 20 टेस्ट। फीस हमने रखी है इसकी पाँच हज़ार रुपये, पाँच हज़ार रुपये, यानी कि हालांकि ऑफलाइन से ही आपको आधी फीस ही लगेगी, ठीक है, हो सकता है किसी को ज़्यादा भी लगे, लेकिन क्योंकि ये मैनुअल एक एक कॉपी चेक करनी पड़ती है, इसलिए इसमें जो संसाधन जुटाना पड़ेगा, जो बड़ी टीम बनानी पड़ेगी कॉपी चेक करने के लिए, तो वहाँ ज़रूरी हो जाता है कि इतनी फ़ीस कम से कम रखी जाए। लेकिन ये एक RAS के सिलेक्शन के लिए ये आपकी तैयारी को बहुत मजबूत बना सकता है। 20 टेस्ट हमने रखे हैं, उन सभी कैंडिडेट्स को तो ज्वाइन करना ही है जो मेंस के लिए एलिजिबल हो जाते हैं, मेंस में आप आ जाते हैं, और वो कैंडिडेट भी ज्वाइन कर सकते हैं जो भले ही अगली बार की तैयारी कर रहे हैं, उनकी भी अपनी तैयारी करने के लिए भी आप इस टेस्ट सीरीज़ को ज्वाइन कर सकते हैं। कैसे रहेगा? शुरू से, ऐसा नहीं है सारा बिल्कुल शुरू से जो चारों पेपर है, चारों पेपर का जो भी सिलेबस है उसके आधार पर हम इसको बनाएंगे। टॉपिक वाइज भी रहेगी, शुरुआत में हम सारी टॉपिक वाइज ही रखेंगे और सारा चारों पेपर का कोशिश करेंगे चारों पेपर की आपकी साथ साथ तैयारी चले। अगर मैं ऐसा चलाऊंगा पहले एक दिन, पहले हफ्ते एक सब्जेक्ट, फिर दूसरा सब्जेक्ट, तीसरा सब्जेक्ट, चौथा सब्जेक्ट, चार सब्जेक्ट बाद आप पहला सब्जेक्ट भूल जाएंगे। इसलिए हमने ये कहा कि आप चारों पेपर साथ में लेकर चले, हिंदी इंग्लिश को हम शुरू से ही साथ में लेकर चलेंगे हर पेपर में। तो ये इसका एक, इस तरह से इसका टेस्ट सीरीज को हमने डिज़ाइन किया। लास्ट में फुल लेंथ भी रहेगा, अगर ज़्यादा टाइम मिलेगा तो लास्ट में हम फुल लेंथ की टेस्ट की संख्या और बढ़ा देंगे, 20 से भी ज़्यादा बढ़ा देंगे। चार चार पेपर, दो दिन में ही चार पेपर की प्रैक्टिस भी कराएंगे, दो दिन में ही आपको चार पेपर देना है, ऐसी प्रैक्टिस भी करवाएंगे। लास्ट के कुछ दो तीन दिन रहेंगे, हालांकि उसकी कॉपी संभव नहीं होगी चेक करना, लेकिन हम टेस्ट जरूर लिखवाएंगे आप सबसे, ठीक है। तो इस तरह से ये सारे के सारे टेस्ट यहाँ पर रहने वाले। जल्दी आपको सारा शेड्यूल भी बता दिया जाएगा। बस ये है कि 500 कैंडिडेट्स आने के बाद हम इसको बंद कर देंगे। एक नवाचार जो हमारे साथियों ने हमें सुझाया वो भी बता देता हूँ। ये एक तो आप सबका टेलीग्राम ग्रुप बनेगा जिसमें हम सभी कैंडिडेट्स को जोड़ देंगे, फीमेल मेल का अलग अलग रख सकते हैं, जैसा आप चाहेंगे सुविधा होगी। इसमें एक नवाचार ये कर सकते हैं कि हर बार हम कोशिश करेंगे, हर हफ्ते जब रिजल्ट आएगा तो हम किसी भी एक टॉपर्स की हर बार अलग अलग एक कॉपी को डिस्कस करेंगे ऑनलाइन आप सबके बीच में। वहाँ पर कोई भी जो पिछली बार सेलेक्टेड साथी हैं वो आपके साथ में रहेंगे, वो आपको बताएंगे कि आपके आ, सभी के लिए कि किस तरह से आंसर लिखा जाता है, आपके अगर नंबर कटे हैं यहाँ पर तो किस वजह से कटे, आपको किस तरह से आंसर लिखा जाना चाहिए।
ठीक है। तो इस तरह की आपको सारी टॉपर्स की कॉपी डिस्कशन होगी, तो बाकी साथियों के लिए भी ये फायदेमंद होगा कि किस तरह से टॉपर्स लिखते हैं। एक यहाँ पर फंक्शन हम देंगे, जब आप सबकी रैंक जारी होगी, जितने भी कैंडिडेट शामिल होंगे उन सबकी रैंक जारी होगी, सबका यहाँ पर नाम आ जाएगा, आपके मार्क्स आ जाएंगे। यहाँ पर हम एक ऑप्शन देंगे डाउनलोड्स का। इस कॉपी को आप खुद तो डाउनलोड कर सकते हैं, बाकी सारे के सारे कैंडिडेट्स भी किसी की भी कॉपी डाउनलोड कर सकता है। ये सुविधा हमने इसलिए दी है कि कोई भी कैंडिडेट जो टॉप कैंडिडेट्स हैं उनकी कॉपी भी देख सकता है कि टॉपर्स यहाँ पर किस तरह से लिख रहे हैं। इसलिए हमने ये फंक्शन सबके लिए दिया है कि टॉपर्स की कॉपी भी आप देख पाएँ, ठीक है। तो ये मेंस की टेस्ट सीरीज जो आप काफ़ी समय से डिमांड कर रहे थे, हमने वो भी शुरू कर दी है। ऐप में पूरा नया फंक्शन आया है, नए अपडेट में आपको सारा मिल जाएगा। ये नया फंक्शन आया है, ये स्टूडेंट की संख्या मतलब लगभग ठीक है, हमने इस बार इतना ही रखा है 500। बहुत रेयर केस में अगर पॉसिबल हुआ था, क्योंकि हर हफ्ते टेस्ट होगा, ध्यान देना, हर हफ्ते एक टेस्ट होगा, एक हफ्ते में रिजल्ट देना है, एक हफ्ते में 500 स्टूडेंट की कॉपी चेक करके रिजल्ट देखना बहुत बड़ी टीम की ज़रूरत होती है, इसलिए हम शायद मुश्किल होगा कि 500 से ज़्यादा और शामिल कर पाए। तो यही कैंडिडेट्स रहने वाले इतनी ही रहेगी। आपको लगता है, मैं फिर से बता रहा हूँ, ये केवल उन्हीं कैंडिडेट्स को ज्वाइन करनी चाहिए जो किसी कारण से ऑफलाइन में नहीं जा रहे हैं, जा पा रहे हैं। अगर आप ऑफलाइन में जा पाते हैं, आ, किसी सेंटर में ऑफलाइन मतलब वहाँ जाकर सेंटर में जाकर दे सकते हैं, तो आपको वहीं पर देनी चाहिए, फिर आपके लिए काम की नहीं है, उससे ज़्यादा बेटर वो काम की तब है कि जब आप बहुत एक्स्ट्रा देना चाहते हैं। बाकी अगर वहाँ अगर आप दे सकते हैं तब आपको ये काम की नहीं, आपको वहीं पर देनी है, ये आपको ज्वाइन नहीं करनी है। सिर्फ हमने उनके लिए डिज़ाइन की है जो किसी सर्विस के कारण या जॉब के कारण या फिर किसी दूरी के कारण वहाँ पर नहीं जा सकते हैं, तो आप ऑनलाइन ज्वाइन कीजिए। ऑनलाइन में लगभग सारा सिस्टम वही रहेगा, आपको बस पीडीएफ बनाकर अपनी कॉपी वापस अपलोड करनी होगी, चेक की हुई कॉपी वापस ऐप पर ही आपको वापस मिल जाएगी, जिसका आप प्रिंट आउट भी ले सकते हैं। क्लियर हो गया? तो ये जो आपने एक लंबे समय से डिमांड थी वो भी जो मैंने आपको सारा एक्सप्लेन कर दिया, किस तरह से मेंस की तैयारी करनी वो सारी चीज़ें मैंने बता दी। मेंस के ऊपर जो तैयारी करने का लगातार मैं कोशिश कर रहा हूँ, बहुत सारे साथियों से, हमारे जो भी सिलेक्टेड साथी, मैं उन सब का एक वीडियो भी लेकर आऊँगा, वो आपको अपनी अनुभव भी बताएंगे कि उन्होंने किस तरह से तैयारी की। लगातार उन पर से भी आपको मिलाऊंगा और जो ग्रुप में जुड़े रहेंगे साथी उनसे लगातार आपसे आपसे जूम मीटिंग के माध्यम से जल्दी से उन सबसे भी रूबरू कराऊंगा, ठीक है। तो आपके कोई और सवाल हो तो भी आप मुझे लिख सकते हैं कमेंट में। नेक्स्ट वीडियो में फिर बात करेंगे। Thank you.